हेलो केट्स तो अब हम लोग करने वाले क्लास 10 साइंस बाइलोजी पार्ट चैप्टर नंबर 9 हैरिडिटी एंड इवलूशन चलिए स्टार्ट करते हैं तो हम लोगों का नेक्स टॉपिक है इवलूशन ड़स नॉट बी इक्वेटिड विद प्रोग्रेस सबस्तis को इन एक्सक्राइब फॉसके साथ इसको ड् Hernan नहीं कर सकते हीम लोगों के साथ इसको इसको इसकित नहीं आर इकसी बना रहे हैं ट्रेस करने के लिए कि कोई सी स्पीशे किसे बिलों कर रही है तो हमें कुछ चीजे ध्यान में रखने की ज़रुरत हैं मतलब एक स्पीशे फॉसिबटा तो इससे हो सकता है तो नई स्पीशी का क्रिशनों जाये यहां से आपकी चार स्पीशे बन जाये तो मतलब मुल्टिपल ब्रांचीज आर पॉसिबल, कापी सारी ब्रांचीज पॉसिबल हो सकती हैं So it is not as if one species is eliminated to give rise to a new one और ये ऐसा भी नहीं है कि एक species को eliminate यानि की खतम होना पड़ेगा ताकि दूसरी नही species जो है वो बन सके या पर नही दूसरी species बने इसके लिए जूरी नहीं की पहले species को खतम होना पड़ेगा A new species has emerged and a new species आई है But that does not necessarily mean like the beetle example we have been talking about that the old species will disappear मतलब प्रानी species disappear हो जाए ऐसा नहीं है जैसा कि हमने बिटल के case में देखा था जब red beetles और वहां से green beetles की evolution होगे थी और फिर वह नहीं species ही time के साथ बन देखी It will all depend on the environment यह सारा environment के ओपर depend करता है कि जो नहीं species है वो exist कर सखेगी और कितना time तक रह सखेगी या फिर परानी species जो है क्या वो शर्वाइब पर पाएगी बदल से वो इंवार्मेंट में सब इंवार्मेंट के ओपर depend करता है Also, it is not as if the newly generated species are in any way better than the older one और यह भी नहीं है कि जो नहीं species generate होगी वो परानी वाली से पहतर होगी यह भी हम लोग नहीं कह सकते हैं It is just that natural selection and genetic drift had together led to the formation of population that cannot reproduce with the original one यह सिर्फ evolution एक यह चीज है कि natural selection and genetic drift में दोनों नहीं मिलकर एक ऐसी population बना दिया जो पहले से मुझूद या original population के साथ अपरी production नहीं कर सकते मतलब यह नहीं है कि जो निया product बना है नहीं species बनिया है वो पुराने वाले से बहतर थी So for example it is not true that human beings have evolved from chimpanzee तो यह कहते example के लिए सही नहीं है कि human beings जो है वो chimpanzee से evolved होई है Rather both human beings and chimpanzees have a common ancestor a long time ago बल्कि human beings and chimpanzee दोनों कहा कहीं नहीं पूर्वज कॉमन थे बहुत time पहले वहां से कुछ human being में convert हो गए और कुछ chimpanzee में convert हो गए That common ancestor is likely to have been another human or not chimpanzee तो वो जो common ancestor है वो ना तो human है और ना ही chimpanzee है Also the first step of a separation from that ancestor is unlikely to have resulted in modern chimpanzee and human being तो कहते है जो पहला step separation का हुआ होगा कि पूर्वज से evolution हो गया नहीं उससे जो आज का उच्छी पैंसी है या human being है वो बन गया हो ऐसा नहीं होने वाला मतलब जो आज का modern human being का लुक है वो भी धीरे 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 एवाल्व हुआ है Instead, the two resulted species have probably evolved in their own separate ways to give rise to the crunch forms बल्कि जो दो नहीं है नहीं है that is human being and chimpanzee उनका दीरे धीरे most publicly कैता है changes आया होगा अपने अपने तरीके से और उससे वो उनकी आज की current की form त्यार होगए जैसे है mobile phones की बात कर लो क्या आपके पास जो हमारे पास आज catching mobile है क्या वो starting में ही हो जाए नहीं पहले आप लोगों के पास बड़े-बड़े phone होते थे मोटे-मोटे से होते थे फिर दीरे-दीरे-दीरे-दीरे जो है उनके अंदर changes आते गए नहीं-ने switches add होते गए और आज की date में हमारे पास जो नए इसका मतलब क्या है जो separation है वो कुछ और अलब नहीं होता है बात में उसका modification करके और बन जाता है in fact there is no real progress in the idea of evolution बल्कि कहता है अगर हम evolution के idea में बात परेगी progress हो रही है तो ऐसा कुछ भी मिली है evolution is simply the generation of diversity and shaping of diversity by environmental selection evolution का मतलब क्या है कि आप एक ऐसी species produce कर रहे हो जो की diverse है यानि की पहले से अलग है और वो diversity का जो shaping है उसको कौन decide कर रहा है environmental selection अगर species environment में रह सकता है survive कर सकता है वो continue होता जाएगा या अपर उसे अपने आपको environment के अपॉडिली adapt करना पड़ेगा तो only progressive trend in evolution seems to be more and more complex body design have emerged over time तो हम लोग progressive trend को से एक सकते है evolution में कि पहले simple body वाला organism था और धीरे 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 जैसे ऐसे evolution होता गया यह new species बंदी गई और जादा से जादा complex body design वाले और गयानिजम्स देवेल्प हो गए however again it is known as if the older designer insufficient लेकिन इसमें भी यह नहीं कि जो पुराने पुराने और जो simple body design है वो आज भी survive जिंदा है in fact one of the simplest life forms bacteria inhabit the most in hospitable in habitats like hot springs deep sea thermal vats and ice in Antarctica सबसे simple life है इसमें अपना bacteria की बात कर लेते हैं वह बहुत ही ऐसे habitats में रहता है जो मतलब हमारे यह अनुपूल नहीं होते बहुत मुश्किल इन hospitable आप आप उसके बहुत मुश्किल जैसे की गरम जरने हो गए उसके बाद हो गया deep sea thermal vendor गहरे पानी के अंदर जो पानी के मतलब वहां पे रहते पॉसिबल है लेकिन बैक्टीरिया वहां पे सर्वाइब कर सकता है इन अदर वर्ड इमन बिंग्स आ नॉट पिनेकल ऑफ इवलूशन तो इसका मतलब यह है कि जो हम लोग है वह सबसे ओपर टॉप भी नहीं है कि अगर हम सोचे कि evolution हमारे का खतम हो गया है यह ऐसा कुछ भी नहीं है बट सिंप्ली यह अनदर स्पीश इन टेमिंग स्पेक्ट्रम और इवलूशन लाइफ बलकि सिंप्ली हम लोग भी जैसे बाती स्पीश इवाल्व हुई है प्रडूशन है वैसे हम लोग भी एक कड़ी है एक सीरित में एक पार्ट है और हमसे आगे आगे स्पीश से जनरेट होती जाएंगी तो हम भी इसी लाइफ सर्कल का एक हिस्सा है इसी पूरी इन्वार्मेंट के एक हिस्से के रूप में वाल हुए है और हमसे जो एवलूशन है वो आगे आगे कंटीनू होता रहेगा अब हमारे पास टॉपिक है इंसान का अब किस तरीके इसे इसे वोलुशन हुआ है कि सरी किसे ड्वाल कमेंट या चेंजिस आए है लेकर स्कूर्ण तरीके इसे तरीके यही साधन हम लोगों ने कहता है जो एक हुदा ही हो गया उसके बाद टाइंटिटिंग समय की कैसे कितना पुराना पॉसल तना कहता है एक गज्यां पॉसल पोसल को स्टडी करना और डिने का स्टड़क अडीके हां सी ख्कना ये ही साथा कहर कर्दा है और ऑन करनी के लिए बिदिया जाता है ये रिफॉसल को स्टुदीं पोग्रिती तुदू मच्ड है है दिरिस एकिповराध बिद्डूस्त सबसे मतलब आम तरीका था जिससे की इन नसलों को पहचाना जाया करता था सब्सक्राइब इस पर डिवाइडेशन किया गया था तो एक विप्रेंट जो था बड़ा पूस्टन को कापी लंबे टाइम तक रहा वह यह था कि जो अलग-अलग गुरूप्स हो यह हैं क्या वह अलग-अलग तरीके से इंवल हो यह हैं मतलब जैसे कुछ को यह लोगा कि क्या इनका अलग से ड्वेल्पमें हुआ है जिनकी स्किन का कलर ब्लैक था क्या वह अलग ड्वेल्प हो हैं वाइड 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 वेल्पमें कि अधिन अग ऑड्वेल्पमें पेल वर्वेल्पमें करण पेल्पमें क्लियर वह लुद्वेलिटल विर संतिउ अग्या वक दग्या हैं मतलब एक जैसे अपाने बोला कि human being जो है और चीपैंजी का एंसेस्टर सेम था तो यही human being में आगे जाते हैं कुछ किसकिन yellow हो गई कुछ किसकिन brown हो गई कुछ किसकिन white हो गई और कुछ इस तरीके से बदलते थे मतलब ही नहीं कि yellow वाली human being किसी और species से वोल हुए ब्राउन वाले किसी होर से white वाले किसी होर से ऐसा कुछ भी नहीं है not only that इसरिफ ऐसा ही नहीं regardless of what where we have lived for the past few thousand years we will all come from Africa इतना ही नहीं कहते हैं चाहे हम योग कहीं भी नहीं हो कुछ हजार सालों से हम सभी अफेरिका से आया है जो है वह माना गया है कि human being वहां से मतलब उनका start-up हुआ the earliest member of the human species homo sapiens can be traced there और human species की सबसे पहला जो मतलब आप लोग कैसे तो member था homo sapiens वहां पर मिला है ट्रेस हो चुका है किया जा सकता है अबर जैनेटिक पूपरीज कैन बीट्रेस्ट बैक्ट ओवर अपर रूसर और हमें जो जैनेटिक सजो जीन्स के विशान है वो हमें कहां पर ले जाते हैं अफरीका रूस यानि कि हम लो गई ना कहीं सभी अफरीका से बिलॉंग सब्सक्राइब करते हैं अ कॉपल ओव था हंडर्ड थांजन्द येर्स अगो सालों हजारों साल पहले सब्सक्राइब कुछ दूप पूर मेरिका छोड़ गए वाइन अधर श्रेड और बाकी यो थे ओव दर ही रहे सब्सक्राइब को अधर सब्सक्राइब कर दाडा कर दो प्र देड हैं इस फर इस तरीके से अधर जितने भी ताइम के साथ वो आगे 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 इस तरीके से पहल लगे इंडोनेशिया के आइसलेंड ते वहां पे ट्रैवल किया फिलिपीन पे फिर ऑस्ट्रेलिया और फिर उन्हें बेरिंग लैंड ब्रीच क्रोस किया ताकि वह अमेरिका पहुंच जाएं या फिर अमेरिका तक चले गए वो चिक्या जी जी दिनोट गो इने सिंगल नाइन वे एकी लाइन में नहीं चले तो देवर नोट रैवल करने के लिए तो नहीं चल रहे थे देवन फोर्वर्ड और बैक्वर्ड कभी वो आंगे जाते कभी पीछे मुच जाते विद गुरू इन आउट ऑफ अमेरिका अमेरिकां के अंसर फिर अफैरिकां की बाहर भी लाइक और अधर स्क्राइब प्लानेट यहाद कमें टूप एंट प्लानेट के उपर हुई वही उसी तरीके से हुमन बीगी स्पीची भी एवलूशन होती गई और ट्राइं को लीग दिर लाइब गई अवर्ट एक उसी तरीके से जी सकते हैं इसलिए वह कभी अफैरिका से अस्क्राइब अबरिकां कभी एश्या यह यहां पर ट्रैवल करते रहे और टाइम के साथ वह दलतों एन्वार्मेंट के साथ उन्हें चीजिस आता गया और आज जो आप लोग देखते हो अपने में जो लुक है वो डिफ्रेंट लिखाई देती हैं पोस्चिल आरे हमारे पास वाइर हमारे बात करें लेकिन फिर भी हम लोग कैसे कहते हैं कि वो सेंप स्पीसिस से बिलॉंग करते हैं उसका अथर जो है वो आपको आज जो अभी हम लोग रिसर्ली बढ़के अटे हैं यह कि अपरिका वाली सारी बात आपको लिखती पड़ेगी कि हो मोस्ट्रेंस जो थे वो पहले अर्लिस में परते कुछ प्रेंस किये जा सकते हैं यह अपरिका गए उदर से एशिया ऐस्ट्रेलिया अमेरिका और इस तरीके से सभी हुमन बेंग्स को स्पीसिस का ही माना गया है इन एवलूशनरी टर्म्स कैन वी से विच अमंग बैक्टेरिया स्पाइड रिफिश और च्पैंजी एव बैटर बोडी डिजाइन के साथ क्योंकि जो बैक्टेरिया है वो ऐसे अपने इन्वार्मेंट में रह सकता है जिसमें बाकी लीडिंग बिंस का रहना इंपॉसिब इस अपने बैक्टेरिया रह सकता था इसमें अंटार्टिका थर्मल वेंट्स डीब अंडर डीप सी और स्प्रिंग में रह सकता था लेकि महां पे च्पैंजी हो गया या स्पाइडर हो गए वहां पे वो नहीं रह सकते उसका मतलब क्या एविलूशन का मतलब यह कभी भी है कि बोडी डिसाइन आपको बैटर मिलेगा आप लोग को कोई सब्सक्राइब पादना पड़ेगा कि बोडी में इस इंची जाते है टाइम के साथ और जब कुछ इंस से जादा हो जाते है तो इतने स्पीसी बन जाती है तो हमारा आसर यहां पे बिलकुल नो आएगा तो ह हमारा जो चैप्टर है वो अव प्लीट हो गया है वी आर लेफ विट विट वट वाट यहां लर्ट और ह्मारे जो पूस्टर तो इस वी दू इन नेक्सेशन थे तो पर वचिंद वीडियो